हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि हमारे ट्रेडिंग के लिए कौन सा टाइम फ्रेम बेस्ट होगा, क्योंकि मैक्सिमम लोगों का डाउट इसी में रहता है कि हम 5 मिनट टाइम फ्रेम में ट्रेड करें, 15 मिनट टाइम फ्रेम में ट्रेड करें, या फिर 1 आवर टाइम फ्रेम में ट्रेड करें, या फिर 1 डे वाले टाइम फ्रेम में ट्रेड करें। तो टाइम फ्रेम को लेकर बहुत सारे डाउट रहते हैं, वो सारे डाउट आज हम इस वीडियो में क्लियर करने जा रहे हैं। तो चलिए देखते हैं कि हमारे लिए BEST TIME FRAME कौन सा होगा जहां पे हम ट्रेडिंग करके प्रॉफिट बना सकते हैं। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और ये जो चार्ट है आपका रिलायंस इंडस्ट्रीज का देख सकते हैं, डेली चार्ट है। तो यहाँ पे हम डिफरेंट टाइम फ्रेम पे जाएंगे, हम अलग-अलग टाइम फ्रेम पे जाएंगे, लेकिन हमारे लिए बेस्ट सूटेबल टाइम फ्रेम कौन सा होगा वो डिपेंड करता है कि हम कौन सा ट्रेड करना चाहते हैं। अगर आप इंट्राडे ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो इंट्राडे ट्रेडिंग आप डेली टाइम फ्रेम के बेसिस पे नहीं कर सकते, उसके लिए आपको लोअर टाइम फ्रेम पे जाना ही पड़ेगा। तो जो भी लोग इंट्राडे ट्रेडर हैं उनके लिए ये टाइम फ्रेम सूटेबल नहीं है। तो डेली टाइम फ्रेम को यूज करते हुए कौन से लोग ट्रेडिंग कर सकते हैं, और इंट्राडे वाले के लिए भी डेली चार्ट देखना जरूरी है। और डेली चार्ट हम क्यों देखेंगे, जब हम लोअर टाइम फ्रेम पे आएंगे तो वो कॉन्सेप्ट आपको बताऊंगा। सबसे पहले जो डेली टाइम फ्रेम यूज करना है वो यूज करना है किसके लिए, जो स्विंग ट्रेडर हैं, जो स्विंग ट्रेड करते हैं उनके लिए daily time frame best suitable होता है। या फिर अगर आप पोजिशनल ट्रेडिंग करते हैं तो फिर आपके लिए भी ये बेस्ट सूटेबल रहता है। यानी अगर आप सेवन टू टेन डेज या फिर इससे ज़्यादा टाइम फ्रेम के लिए मार्केट में बने रहना चाहते हैं तो फिर आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे डेली टाइम फ्रेम आपके लिए बेहतरीन ऑप्शन साबित होगा। क्यों साबित होगा? क्योंकि यहाँ पे जो भी कैंडल बनता है वो काफ़ी हद तक मैच्योर कैंडल बनता हुआ दिखता है, और जैसे ही कैंडल में हमें मैच्योरिटी देखने को मिलता है तो यहाँ पे हम जो भी कुछ स्ट्रेटजी अप्लाई करेंगे, जो भी कुछ पैटर्न देखेंगे, वो काफ़ी हद तक पैटर्न हमारे लिए सही साबित होता हुआ दिखेगा और वहाँ से हमें प्रॉफिट ज़्यादा मिलेगा और हमारे ट्रेड का एक्यूरेसी लेवल भी इंक्रीज होगा। इसलिए अगर हम स्विंग ट्रेडिंग, पोजिशनल ट्रेडिंग या फिर इन्वेस्टमेंट करते हैं तो वहाँ पे हम वीकली चार्ट पे भी जा सकते हैं। लेकिन अगर आप सिर्फ ट्रेड करते हो, स्विंग ट्रेडिंग, पोजिशनल ट्रेडिंग या फिर फ्यूचर ऑप्शंस में जहाँ पे हमें एक महीने तक भी होल्ड करने का ऑप्शंस रहता है, तो इन सारे कंडीशंस में हम क्या करेंगे, डेली टाइम फ्रेम वाला चार्ट प्रेफर करेंगे। उसमें आपको लोअर टाइम फ्रेम पे नहीं जाना है क्योंकि वहाँ पे आपको कैंडल में उतना ज़्यादा मैच्योरिटी देखने को नहीं मिलेगा और बहुत सारे वहाँ पे आपको मैनिपुलेटेड मूव देखने को मिलेगा, जिससे आप बच सकते हैं अगर हम डेली टाइम फ्रेम में आते हैं तो। तो डेली टाइम फ्रेम को लेकर डाउट क्लियर हो गया, ये किन के लिए है और किन के लिए नहीं है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम एक पैटर्न को फाइंड करते हैं। देखिए प्राइस नीचे से आपका ऊपर साइड की तरफ गया है और यहाँ पे क्या फॉर्म हुआ है, यहाँ पे आपका एक रेसिस्टेंस लेवल का फॉर्मेशन हमें देखने को मिला है।
और उसके बाद यहाँ पे आपका देख सकते हैं ग्रीन कैंडल, एक आपका रेड कैंडल, फिर आपका रेड कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है। और अगर आपने हमारा कैंडलस्टिक पैटर्न वाला वीडियो देखा होगा तो मैंने बताया ये कौन सा पैटर्न है, ये है आपका इवनिंग स्टार पैटर्न। अब इवनिंग स्टार पैटर्न का क्या मतलब है, ये आपका एक निगेटिव पैटर्न है जो कि हमें सेल साइड की तरफ इंडिकेशंस देता है। लेकिन सेल साइड की तरफ इंडिकेशंस कब देगा, जब भी आपका एक रेजिस्टेंस के, के करीब फॉर्मेशन होगा और जब आपका तीसरा जो भी कैंडल बनता है रेड कैंडल, उसके लो को ब्रेक करके नीचे जाएगा। देखिए जैसे प्राइस के लो को ब्रेक करके नीचे गया, यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ जाएंगे, ये पॉइंट हमारे लिए एसएल के रूप में काम करेगा। प्राइस ऊपर गया, हमारा एसएल हिट नहीं हुआ, फिर ऑल द वे प्राइस नीचे आया, पहला टारगेट प्राइस हमारा ये होगा और उसके बाद सेकेंड टारगेट प्राइस हम और नीचे इस टारगेट प्राइस के लिए जा सकते हैं जो कि फाइनली इसके नीचे जाता हुआ हिट किया। तो इस तरीके से यहाँ पे हम प्रॉफिट बना सकते हैं। और ये चार्ट किसके लिए, पोजिशनल ट्रेडिंग और स्विंग ट्रेडिंग के लिए, ये बात आपको ध्यान रखना है। उसके बाद हम दूसरे टाइम फ्रेम पे आते हैं। अब हम यहाँ पे आ गए एसबीआई के आवरली टाइम फ्रेम वाले चार्ट पे और यहाँ पे भी हमने सेम पैटर्न को आइडेंटिफाई किया और आप देख सकते हैं कि डेली चार्ट में ये पैटर्न हमें ज़्यादा एक्यूरेट साबित हो रहा था, ज़्यादा रिटर्न हमें दे रहा था। इसके बाद प्राइस ज़्यादा नीचे साइड की तरफ जाता हुआ दिख रहा था। यहाँ पे भी सबसे पहले आपका क्या फॉर्म किया है, एक आपका काफ़ी क्रूशियल रेसिस्टेंस का फॉर्मेशन किया है। उसके बाद यहाँ पे आपका क्या फॉर्म हुआ है, वही सेम आपका इवनिंग स्टार कैंडल का फॉर्मेशन किया है या फिर इवनिंग स्टार कैंडलस्टिक पैटर्न का फॉर्मेशन किया है। ये रेड कैंडल के लोएस्ट पॉइंट को मार्क करेंगे, यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ जा सकते हैं। ये जो पॉइंट होगा एसएल के रूप में काम करेगा। और फर्स्ट टारगेट प्राइस की बात करें तो ये लेवल हमारा फर्स्ट टारगेट प्राइस होगा और सेकंड टारगेट प्राइस हमारा ये लेवल होगा जिसको भी ऑलमोस्ट इसने हिट कर ही दिया। तो इस तरीके से हम कहाँ पे आ गए, डेली टाइम फ्रेम से आवरली टाइम फ्रेम पे आ गए। अब इसके बेसिस पे हम क्या कर सकते हैं, बीटीएसटी ट्रेडिंग में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका इस्तेमाल आप काफ़ी हद तक स्विंग ट्रेडिंग में भी कर सकते हैं और पोजिशनल ट्रेडिंग में भी कर सकते हैं। लेकिन इन दोनों ट्रेडिंग के लिए हम प्रेफर करेंगे कौन सा चार्ट, डेली चार्ट। लेकिन अगर हम लोअर टाइम फ्रेम वाले चार्ट पे आते हैं, सपोज that यहाँ पे अगर हम वन आवर वाले चार्ट को देख रहे हैं, तो इसके साथ साथ हमें लॉन्गर टाइम फ्रेम वाले चार्ट को भी देखना होगा। हमें इसके साथ साथ क्या देखना होगा कि डेली चार्ट में कैसा कुछ पैटर्न बन रहा है, फिर at the same time weekly chart में कैसा कुछ पैटर्न बन रहा है, इन दोनों चार्ट को हमें देखना पड़ेगा। यानी हम जितने लोअर टाइम फ्रेम वाले चार्ट में जाएंगे हमें सारे ऊपर वाले चार्ट को देखना पड़ेगा। और अगर हमें क्या फाइंड करना है, कोई क्रूशियल सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस लेवल फाइंड करना है, तो वो हम लोअर टाइम फ्रेम वाले चार्ट से फाइंड नहीं करेंगे। उसके लिए हमें लॉन्गर टाइम फ्रेम वाले चार्ट पे जाना पड़ेगा और ये चीज़ हमें बेस्ट पता चलेगा डेली टाइम फ्रेम, चाहे आप यहाँ पे फाइव मिनट वाला चार्ट क्यों ना यूज करो। सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल फाइंड करने के लिए हम डेली टाइम फ्रेम वाले चार्ट पे ही जाएंगे और उसी सपोर्ट रेजिस्टेंस को मार्क करते हुए हम किसी भी टाइम फ्रेम वाले चार्ट में ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं।
तो अगर आप डेली टाइम फ्रेम में ट्रेड करो या फिर आवरली में ट्रेड करो, दोनों जगह हमें प्रॉफिट मिला है, कहीं पे प्रॉफिट कम कहीं पे ज़्यादा मिल सकता है, लेकिन दोनों जगह प्रॉफिट मिला है। तो आपको सिचुएशन को देखना है और उसके हिसाब से ट्रेड इनिशिएट करना है। जैसे कभी-कभी मार्केट में ज़्यादा रिस्क हो जाता है, हमें पता है कि मार्केट यहाँ से नीचे गिरेगा लेकिन कब गिरेगा ये नहीं पता, तो वहाँ पे अगर हमें डिलीवरी में ट्रेड करना है तो हम थोड़ा सा वेट करेंगे और हम लोअर लेवल पे बाई करना प्रेफर करेंगे। उस टाइम पे अगर हमें ट्रेड करना है तो हम डिलीवरी ट्रेड को अवॉइड करेंगे और हम इंट्राडे ट्रेडिंग पे जाएंगे। और जैसे हम इंट्राडे ट्रेडिंग पे जाएंगे तो हम क्या करेंगे, हम 5 मिनट 15 मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट ज़्यादा यूज करेंगे। तो सिचुएशन भी आपको बताएगा कि कौन सा टाइम फ्रेम आपके लिए बेहतरीन है। कोई एक टाइम फ्रेम को लेके आप हमेशा से नहीं बैठ सकते कि हम इसी टाइम फ्रेम में हमेशा ट्रेड करेंगे, उसमें आप बहुत बार गलती कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए हम आ गए एशियन पेंट्स के 15 मिनट वाले टाइम फ्रेम पे। अब सबसे पहले यहाँ पे अगर हम 15 मिनट टाइम फ्रेम यूज कर रहे हैं तो इसके बेसिस पे आसानी से आप क्या कर सकते हैं, इंट्राडे ट्रेडिंग कर सकते हैं। इंट्राडे के लिए बेस्ट है आपका 15 मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट, जहां पे कैंडल भी थोड़ा मैच्योर रहता है और हमें थोड़े बहुत मैनिपुलेटेड मूव भी यहाँ पे फिल्टर होते हुए दिख जाते हैं। और साथ ही साथ इसके बेसिस पे बीटीएसटी ट्रेडिंग भी कर सकते हैं। अब इसके बेसिस पे कौन सा काम नहीं कर सकते हैं, अगर आप स्विंग ट्रेडिंग करते हैं और साथ ही साथ पोजिशनल ट्रेड इनिशिएट करते हैं, या फिर आप लॉन्ग टर्म में इन्वेस्टमेंट करते हैं, लॉन्ग टर्म में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो फिर आपको डेली टाइम फ्रेम या फिर वीकली या फिर मंथली पे भी जा सकते हैं, वहां पे ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं, आपके पास टाइम फ्रेम कितना उसके बेसिस पे जा सकते हैं। यहाँ पे हम ट्रेडिंग के ऊपर बात करें, यानी डिफरेंट टाइप्स ऑफ ट्रेडिंग में कौन सा चार्ट हमें इस्तेमाल करना है, तो 15 मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट स्विंग ट्रेडिंग और पोजिशनल ट्रेडिंग में इस्तेमाल नहीं करना है। ये आपको इंट्राडे और बीटीएसटी, यानी अगर हम एक दो दिन के लिए ट्रेड लेते हैं या फिर सेम डे एंट्री करना, सेम डे एग्जिट करना, तो फिर यहाँ पे हम 15 मिनट वाले पे जा सकते हैं, अदरवाइज हमें 15 मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट इस्तेमाल नहीं करना। और यहाँ पे भी देखिए प्राइस ऊपर गया, यहाँ पे भी आपका एक रेसिस्टेंस लेवल का फॉर्मेशन किया, फिर यहाँ पे भी आपका क्या फॉर्मेशन किया, same candlestick pattern evening star candle का फॉर्मेशन किया। अब यहाँ पे आपको एक चीज गौर करना है जो कि हमें बता देगा कि इस टाइम फ्रेम का इस्तेमाल कहाँ पे करना। अब देखिए इस रेड कैंडल के लोएस्ट पॉइंट को मार्क करेंगे और इस लेवल के आसपास हम यहाँ पे सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे। लेकिन अगर आप यहाँ पे थोड़ा सा लेट, यानी 15 मिनट बाद अगर आप इस चीज को आइडेंटिफाई करते हैं तो आपको मार्केट कहाँ पे मिलेगा, मार्केट आपको मिलेगा यहाँ पे। और अगर आपको एंट्री भी लेना होगा तो यहाँ पे आपको एंट्री लेना होगा, मतलब यहाँ पे आपका टाइमिंग ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि किस टाइम पे आपको ट्रेड लेना वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जहाँ पे लिए हमारे लिए टाइमिंग इंपॉर्टेंट हो जाए वहाँ पे हमें क्या करना है, वहाँ पे हमें इंट्राडे या फिर बीटीएसटी ट्रेड ज़्यादा प्रेफर करना। मोस्टली हम यहाँ पे इंट्राडे ट्रेड प्रेफर करेंगे, क्योंकि अगर हम थोड़ा सा भी लेट हुए तो हमें प्रॉफिट की जगह पे नुकसान मिल सकता है और अगर हमारा एंट्री थोड़ा भी लेट हुआ तो हमारा रिस्क इंक्रीज हो सकता है। तो इसी सब सिचुएशन को देखते हुए यहाँ पे हमें इंट्राडे ट्रेड ज़्यादा प्रेफर करना और इंट्राडे के लिए बेस्ट सुटेबल है। आप इस लेवल इस लेवल पे थोड़ा लेट होते हैं, दो तीन मिनट लेट होते हैं तो चलेगा, लेकिन अगर आप पंद्रह बीस मिनट लेट एंट्री करते हैं तो फिर यहाँ पे आपको ज़्यादा प्रॉफिट मिलता हुआ नहीं दिखेगा। अगर आप इस लेवल या इस लेवल पे कहीं पे भी एंट्री लेते हैं तो प्राइस ऊपर गया और अल्टीमेटली आपका यहाँ पे एसएल हिट होगा, फिर आपको ज़्यादा प्रॉफिट मिलता हुआ नहीं दिखेगा, अल्टीमेटली आपको नुकसान ही होगा। तो 15 मिनट टाइम फ्रेम का चार्ट का अगर हम इस्तेमाल करते हैं तो आपको यहाँ पे इंट्राडे ट्रेडिंग या फिर बीटीएससी ट्रेडिंग के लिए करना होगा, बाकी के लिए नहीं करना होगा। अब हम इससे और नीचे आते हैं और अब हम आ गए फाइव मिनट वाले टाइम फ्रेम पे। यहाँ पे भी अगर हम बात करें तो देख सकते हैं यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लेवल का फॉर्मेशन हुआ, लेकिन छोटा सा रेजिस्टेंस लेवल है। मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि अगर आप फाइव मिनट वाला टाइम फ्रेम देख रहे हैं तो इसके लिए भी हम क्या करेंगे, डेली टाइम फ्रेम को देखेंगे और अगर हमें सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस लेवल फाइंड करना होगा तो वो हम फाइंड करेंगे कहाँ से, वो हम फाइंड करेंगे डेली चार्ट से ही फाइंड करेंगे और फिर उसको हम मार्क करके और उसके बेसिस पे हम फाइव मिनट टाइम फ्रेम पे ट्रेड कर सकते हैं। तो कुछ भी अगर हमें रिसर्च वर्क करना रहे या फिर कोई स्ट्रेटजी अगर हम टेस्ट कर रहे हैं या फिर स्ट्रेटजी हम समझने की कोशिश कर रहे हैं तो उसको आप पाँच मिनट पे समझने की कोशिश मत कीजिए, उसको आप डेली चार्ट पे ले जाइए, वहाँ पे समझने की कोशिश कीजिए, जैसे आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ जाए फिर इंप्लीमेंटेशन किसी भी टाइम फ्रेम में कर सकते हैं। तो जब भी आप बैक टेस्टिंग कर रहे हैं तो डेली टाइम फ्रेम में कीजिए, उसके बाद जिस टाइम फ्रेम में आप ट्रेड करना चाहते हैं वहाँ पे बैक टेस्टिंग कीजिए, फिर आप उसके बेसिस पे ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। लेकिन जब भी सपोर्ट रेजिस्टेंस आपको ड्रॉ करना होगा डेली चार्ट के बेसिस पे, और अगर आपको एंट्री पॉइंट भी फाइंड करना है तो उसके बेसिस पे भी आप डेली चार्ट की मदद ले सकते हैं कि डेली चार्ट में यहाँ पे आसपास कोई सपोर्ट या रेजिस्टेंस लेवल तो नहीं है। तो आप लोअर टाइम फ्रेम में भले ही ट्रेड कर रहे हो, लेकिन हमें बार-बार लॉन्गर टाइम फ्रेम वाले चार्ट को देखना होगा अगर हमें ट्रैप से बचना है तो, और थोड़ा बहुत मैनिपुलेटेड मूव को अगर हमें फिल्टर करना है तो। अब यहाँ पे भी देखिए रेजिस्टेंस लेवल का फॉर्मेशन किया और यहाँ पे भी अगर हम इन तीनों कैंडल को देखें तो ये भी आपका क्या फॉर्म किया है, ये भी आपका सेम पैटर्न का फॉर्मेशन किया है, इवनिंग स्टार कैंडलस्टिक पैटर्न का फॉर्मेशन किया है। इसके लोएस्ट पॉइंट को मार्क करके यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ एंट्री ले सकते हैं। और यहाँ पे भी अगर आप 15-20 मिनट लेट एंट्री लेते हैं तो इसके आसपास आपको एंट्री मिलेगा, फिर आपका रिस्क रिवॉर्ड आपके फेवर में नहीं होगा। तो हमें एंट्री यहीं पे लेना है। तो अगर आप शॉर्टर टाइम फ्रेम में ट्रेड करते हैं तो मार्केट में हमेशा आपको एक्टिव रहना पड़ेगा, कभी भी आप मार्केट को एक दो घंटे के लिए छोड़ के नहीं जा सकते हैं। आपको सुपर एक्टिव रहना पड़ेगा, तभी आपको सही जगह पे एंट्री करने का मौका मिलेगा और आपको क्विक डिसीजंस लेना पड़ेगा। अगर आप जल्दी डिसीजंस नहीं ले पाते हैं फिर आप शॉर्टर टाइम फ्रेम वाला चार्ट को देखकर डिसीजंस नहीं ले सकते हैं, फिर इसके बेसिस पे आप ट्रेड इनिशिएट नहीं कर सकते हैं। तो इन सब पॉइंट को आपको ध्यान देना होगा। और यहाँ पे भी आपका एक इवनिंग स्टार कैंडल का फॉर्मेशन किया, यहाँ पे भी हम सेल साइड की तरफ एंट्री लेके प्रॉफिट बना सकते हैं।
तो यहाँ पे मैंने आपको ये पैटर्न क्यों दिखाया सारे टाइम फ्रेम में, ये पैटर्न मैंने इसलिए दिखाया क्योंकि हर एक जगह इस पैटर्न के बेसिस पे हमें प्रॉफिट मिलता हुआ दिख रहा है। तो अगर आप कोई भी टाइम फ्रेम इस्तेमाल करें, चाहे आप डेली इस्तेमाल करें या फिर फाइव मिनट, फाइव मिनट से नीचे नहीं जाना, नहीं तो वहां पे आपको बहुत सारे मैनिपुलेटेड मूव देखने को मिलेगा। बहुत सारे लोग one minute, two minute, three minute का इस्तेमाल करते हैं, वो इस्तेमाल करना प्रेफर नहीं करना, क्योंकि हम जब भी ट्रेड करते हैं मिनिमम फाइव मिनट, इससे नीचे हम नहीं जाते हैं। तो डेली इस्तेमाल करें या फाइव मिनट इस्तेमाल करें, दोनों जगह आप प्रॉफिट बना सकते हैं। बस सिचुएशन के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन सा ट्रेड लेना है। अगर आपको मार्केट में भरोसा नहीं है तो आप इंट्राडे में एंट्री कीजिए, इंट्राडे में एग्जिट हो जाइए। अगर मार्केट आपका बहुत ज़्यादा गैप अप ले रहा या फिर गैप डाउन ले रहा, तो ऐसे कंडीशंस में भी जब मार्केट में रिस्क इंक्रीज होता है तो जनरली लोग क्या करते हैं, पोजीशंस को आपको कैरी फॉरवर्ड नहीं करना। इस टाइम पे हम स्विंग ट्रेडिंग और पोजिशनल ट्रेडिंग अवॉइड करते हैं। और जैसे हम swing trading positional trading avoid करेंगे, हम क्या करेंगे, चार्ट का टाइम फ्रेम भी चेंज करेंगे और वहां पे हम फाइव मिनट और फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट यूज करना चाहेंगे। तो अलग-अलग सिचुएशन को देखते हुए भी हमें डिफरेंट टाइम फ्रेम वाले चार्ट को इस्तेमाल करना होगा। प्रॉफिट हमें कोई भी टाइम फ्रेम वाले चार्ट पे बन सकता है, लेकिन उसके लिए हमें सही तरीके से इंप्लीमेंटेशंस भी करने की जरूरत है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा कि BEST TIME FRAME वाला चार्ट कौन सा है हमारे लिए। आप अपने नेचर ऑफ ट्रेड को फाइंड कीजिए, फिर आपको ऑटोमेटिकली आपका टाइम फ्रेम वाला चार्ट मिल जाएगा जो आपके लिए बेहतरीन साबित होगा। सो, उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज वीडियो को लाइक करके हमें इंकरेज कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें नोटिफिकेशन आपको मिले और आप वीडियो मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।